जय हिंद छात्रों, मैं इशार अहमद Competition Community के इस Question Session Program में आप सभी का फिर से स्वागत करता हूं और आशा करता हूं आप बेहतर तरीके से और एक युद्ध स्तर पर अपनी तैयारी कर रहे हैं। जैसा कि आज का शुभ विचार देखते हैं, उसके बाद जो हमारा भारतीय इतिहास का विषय चल रहा है उस पर जाएंगे और आगे जो है डिटेलिंग देखते हैं। तो यहाँ विद्वान कहता है, chandragupta maurya कहते हैं कि जीवन में एक बार जो फैसला कर लिया तो फिर पीछे मुड़कर मत देखो, क्योंकि पलट पलट कर देखने वाले वाले जो होते हैं वो आपका इतिहास नहीं बनाते हैं, इतिहास नहीं रच पाते हैं। तो आशा करता हूं हम सारी चीज़ें जो हैं अपनी प्रतियोगी परीक्षाओं से रिलेटेड सोचना है, हमें सोच रखना है, अन अदर देन थिंग्स नहीं लानी है दिमाग में। हमें जो है अपना सेंस कहाँ रखना है, प्रतियोगी परीक्षाओं की ओर, क्योंकि हमारा मुख्य उद्देश्य है प्रतियोगी परीक्षा निकालना और हम निकालेंगे मतलब निकालेंगे। तो इस उद्देश्य से जो है हमें आगे बढ़ना है और जो है हमारा भारतीय इतिहास का जो सेगमेंट है उसे प्रारंभ करते हैं। आइए यहाँ देख सकते हैं कि हम पढ़ने वाले हैं संगम काल के बारे में। किसके बारे में पढ़ने वाले हैं? संगम काल के पढ़ने बारे में पढ़ने वाले हैं। यहाँ आप नक्शे में देख सकते हैं कि संगम काल में हम तीन राजवंशों के बारे में पढ़ेंगे। उससे पहले जान ले कि जो बच्चा इसे पहली बार देख रहा होगा तो वो पहले के वीडियो अच्छी तरह से देख के इसमें आए। इससे पहले जो जितने भी क्षेत्रीय राजवंश हैं, मगध साम्राज्य, फिर उसके बाद आपका पाटलिपुत्र, उसके बाद गुप्त वंश के बाद ये देखा गया कि जो है एक बृहत जो आपका शासन होना चाहिए वो नहीं हो रहा था। छोटे-छोटे राज्यों में जो है वो बढ़ चुका था भारत का इतिहास। तो जो है आपका इसके बारे में हमने पहले चर्चा कर ली। पहले वर्धन वंश के बारे में पढ़ा, फिर गुर्जर प्रतिहार, राष्ट्रकूट, पाल वंश के बारे में पढ़ा, चालुक्य वंश के बारे में पढ़ा। आज पढ़ने वाले हैं, याद रखना है छात्रों, आज हमारा मुख्य उद्देश्य है पढ़ने का दक्षिण भारत का इतिहास, जिसमें कि हम संगम काल पढ़ेंगे, जिसमें हम पढ़ेंगे पांड्य वंश के बारे में, चोल वंश के बारे में और चेर वंश के बारे में। ठीक है, तो इनका लोकेशन आप देख सकते हैं कि चेर वंश जो है वो केरल वाले एरिया में जो है आपका व्याप्त थे, वहाँ स्थित थे। देन उसके बाद देख सकते हैं कि पांड्य वंश और चोल वंश दोनों तमिलनाडु वाले क्षेत्र में है। इनकी राजधानी देख सकते हैं कि वंजी, वंजी इसकी इनकी राजधानी थी चेर वंश की। मदुरई पांड्य वंश की राजधानी थी और उरैयूर जो है उस आपकी राजधानी थी किसकी, चोल वंश की। तो आशा करता हूँ इतना नक्शे में आप लोगों को समझ में आया होगा। और बार बार याद रखिएगा छात्रों, मैं नक्शे की ओर इसलिए लेके जाता हूं कि मैप ओरिएंटेड सारी चीज़ें अगर आपको याद रही तो पेपर हॉल में जो हमारा प्रेशर जो रहता है वो कहीं ना कहीं रिलीज हो जाता है। हमारा जो विजन है, हमारा जो दृश्यम है वो पहुंच जाता है कहाँ, मैप की ओर, और हमसे क्वेश्चंस बनाने में आसानी होती है। ठीक है, तो ज़्यादा समय ना लेते हुए आइए प्रारंभ करते हैं संगम काल के बारे में, जिसमें भारत में संगम काल के बारे में पढ़ने वाले हैं। संगम का अर्थ होता है गोष्ठी, या आपका सीधा सीधा कहा जाए कि इससे पहले हमने पढ़ा था बौद्ध संगीति के बारे में, जैन संगीति के बारे में, तो उसी प्रकार की संगीति जो है दक्षिण भारत में हुई।
और मैंने आप लोगों को ऋग्वेद काल के समय में बताया था कि उत्तर भारत का आर्यीकरण, उत्तर भारत का अगर आर्यीकरण किसी किसी ने किया तो आप था गौतम राहुगढ़ ने किया। लेकिन दक्षिण भारत का आपका अगर कहा जाए, यहाँ नक्शे में फिर से लेके जाता हूँ आपको नक्शे की ओर, कि उत्तर भारत का अगर आर्यीकरण कहा जाए तो वो किसने किया था आपका गौतम राहुगढ़ ने। लेकिन याद रखिएगा कि दक्षिण भारत का अगर किसी ने आर्यीकरण किया तो उसका श्रेय जाता है आपको अगस्त ऋषि की ओर, ठीक है। और अगर कहा जाए कि दक्षिण भारत के साहित्य का जनक अगर किसी कहा जाएगा तो आपका वो फिर से अपन याद करेंगे कि आपका अगस्त ऋषि जो है वो क्या थे, दक्षिण भारत के साहित्य के जनक थे। और संगम काल में याद रखना है मेन चीज कि तमिल भाषा का जितना भी क्षेत्र था, तमिल भाषा का जितना भी उद्गम हुआ साहित्य का, तमिल, तमिल भाषा का, तमिल साहित्य का, वो आपका संगम काल में हो सका, ठीक है। तो यहाँ देख सकते हैं कि आप देख सकते हैं संघ या परिषद या गोष्ठी कहा जाता है किसे, संगम को, ठीक है। भारत में संगम कहाँ हुआ, दक्षिण भारत मैंने बताया कि आपका चेर, चोल और पांड इसमें रा, राजवंश थे, तो उसी ही हम पढ़े हैं कि संगम काल में टोटल कितने वंश थे, राजवंश थे, तीन राजवंश थे, जिसमें आपका चेर राजवंश, चेर राजवंश की राजधानी केरल थी, केरल वाला क्षेत्र, वांजी वाला क्षेत्र। इनका प्रतीक चिन्ह याद रखिएगा, ये हमेशा पूछता है, इनका प्रतीक चिन्ह था धनुष, यहाँ से प्रश्न पूछे जाते हैं। देन उसके बाद अगर प्रथम शासक कहा जाए तो उद-, उदयन जरेल जो थे इसके प्रथम शासक थे। लेकिन उसके बाद याद रखना है छात्रों सेन गुटवन, क्या याद रखना है, सेन गुटवन जो थे उन्हें याद रखना अनिवार्य है कि सेन गुटवन ने जो है आपका कनगी पूजा, कनगी पूजा से आश-, आ-, आशय अगर समझा जा सकता है इस प्रकार से कि विवाहित महिलाओं की पूजा की जाती थी, तो आपका कनगी पूजा से प्रश्न पूछा हुआ है, तो याद रखना है कनगी पूजा किसने स्टार्ट की, तो ये आपका चेर वंश के शासक सेन गुटवन ने, ठीक है, नोट कर सकते हैं आप इसे, ठीक। आगे बढ़ते हैं कि उसके बाद चोल वंश के बारे में देखें तो चोल वंश की राजधानी मैंने बताया उरैयूर थी, तमिलनाडु वाला क्षेत्र था और इनका चिन्ह क्या रहा है, बाघ रखा है, रहा है, ठीक है। अब याद रखना है कि चोल वंश जो है वो आपका जिस प्रकार हमने पढ़ा था इससे पहले चालुक्य वंश के बारे में, क्या पढ़ा था इससे पहले चालुक्य वंश के बारे में कि चालुक्य वंश के जो आपका शासक थे उसको राष्ट्रकूट शासकों ने हराया और राष्ट्रकूट शासकों ने वहाँ अपना प्रति, अपना मतलब अपना प्रशासन किया वहाँ। फिर उसके बाद कुछ साल बाद जो है आपका सौ साल बाद फिर से जो है आपका चालुक्य वंश फिर आता है, कल्याणी के चालुक्य आते हैं। तो उसी प्रकार याद रखना है कि चोल शासक एक बार पराजित हुए, देन उसके बाद साढ़े चार सौ साल बाद जो है आपका यहाँ प्रतापी शासक हुए, जिनके बारे में आखिरी में पढ़ेंगे हम, कंफ्यूज नहीं हो, टेंशन मत लो, ठीक है। तो इतना ही याद रखना है, इनकी राजधानी उरैयूर रही है। आगे मैं सारी चीज़ क्लियर करता हूँ, क्वेश्चन करा के भी सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी आप लोगों की, ठीक है। तो स्मार्ट वे पे एक क्विक रिवीजन फॉर्मेट में सारी चीज़ें एक बार स्टार्ट से स्टार्ट करो और आखिरी तक के कंप्लीट करो, देन आपका पूरा पोर्शन क्लियर हो जाएगा। पांड्य वंश के बारे में अगर पढ़ें तो पांड्य वंश के बारे में जानने के लिए याद रखना है कि इनकी राजधानी कहाँ रही है, मदुरई रही है, ठीक है, तमिलनाडु। अब संगम जो हुए वो अधिकतर संगम जो है आपका मदुरई वाले क्षेत्र में हो, उत्तर मदुरई, दक्षिण मदुरई कब आपका संगम हुआ। पहला संगम अगर कहा जाए तो वो दक्षिण मदुरई में हुआ, जो कि अभी स्थित नहीं है, वो डूब गया पानी की वजह से। तो आपका क्लियर रखना है कि दक्षिण मदुरई ही बस या, बस याद रखना है, और आपका उत्तर मदुरई जो है आपका सबसे आपका आखिरी वाला आ, संगम हुआ, आगे में क्लियर करेंगे उसे। तो प्रतीक चिन्ह क्या रहा है इनका पांड्य वंश का, तो मछली याद रखना है। तो पहला मैंने क्या बताया, चेर वंश की आपका प्रतीक चिन्ह धनुष, फिर आपका चोल वंश का देखेंगे तो बाघ है, देन उसके बाद पांड्य वंश का देखेंगे तो मछली है। तो ये याद रखना है हमें क्लियर, ठीक है। देन आगे बढ़ते हैं, आइए, तो इतना आशा करता हूँ क्लियर हुआ होगा। आगे बढ़ते हैं कि सम्मेलन कहाँ कहाँ हुए और इसकी अध्यक्षता किसने की, और इससे जो है इसमें जो आपका साहित्य की रचना हुई उनसे प्रश्न पूछे जाते हैं। साहित्य का सारा सेगमेंट रखा है तो याद करना होगा आप लोगों को, इसको सीक्वेंस से रिलेट करके सारी चीज़, तो टेंशन मत लो, याद हो जाएगा यहीं। तो आपका तीन सम्मेलन यहाँ हुए। पहला सम्मेलन कहाँ हुआ, मदुरई में हुआ, जो कि तमिलनाडु में है, और इसकी अध्यक्षता किसने की, अगस्त ऋषि ने की, सॉरी क्षमा चाहूंगा आपका गौतम सॉरी हाँ सही बोल रहा हूँ, अगस्त ऋषि ने जो है, कंफ्यूज हो जाता है कभी कभी, दिमाग ऊपर नीचे चले जाता है, ऊपर अगस्त ऋषि पहुंच जाते हैं, नीचे राहुगढ़ पहुंच जाते हैं, तो कंफ्यूज नहीं होना है, सोच के आराम से बनाना है। तो अगस्त ऋषि ने जो है इसकी अध्यक्षता की। देन उसके बाद द्वितीय सम्मेलन कहाँ हुआ, तो कपाटपुरम में हुआ, ठीक है। और कपाटपुरम वाले इलाके को क्या कहा जाता है, आपका अलवय कहा जाता है, ठीक है। अलवय लिखा गया है लेकिन अलवय भी लिखाता है आपका प्रश्न में दिखाई देगा। और जो है इसकी अध्यक्षता की थी तोलक पियर ने। लेकिन याद रखिएगा छात्रों की अगर शुरुआती अध्यक्षता किसने की थी तो याद रखिएगा, अगर प्रश्न पूछ बैठा तो याद रखिएगा कि शुरुआती अध्यक्षता किसने की, तो अगस्त ऋषि ने ही जो है शुरुआती अध्यक्षता की थी। देन उसके बाद क्लियर करेंगे कि तोलक पियर की बुक कौन सी है, कि उसने साहित्य जो है आपका कौन सा लिखा, तो आपका तोलक पीएम। और इसी तोलक पीएम से जानकारी मिलती है कि शुरुआती अध्यक्षता जो है अगस्त ऋषि ने की थी। और जो पहला संगम हुआ था, तो पहला संगम कहाँ हुआ था, मदुरई में हुआ था। तो इसकी भी जानकारी आपको कहाँ मिलती है, ये जो है आपका तमिल व्याकरण ग्रंथ जो है इसी में तोलक पीएम में ही मिलती है, जो कि तोलक पियर की रचना है, याद रखना है इसे, ठीक है। और तोलक पीएम क्या है, तमिल व्याकरण है, याद रखना है, क्लियर। देन उसके बाद जैसे हम पाणिनि पाणिनि का अष्टाध्यायी में पता करते हैं कि जो है वो आपका व्याकरण है, हिंदी व्याकरण का आपका बुक है। तो याद रखना है कि इसमें अगर आपसे प्रश्न पूछ बैठा कि ये सब संगम की जानकारी, अभी तो क्या हो रहा है कि सिर्फ पहले संगम की जानकारी हमें प्राप्त हो रही है, तो ये सब संगम की जानकारी कहाँ प्राप्त होती है, तो आप नोट कर सकते हैं इसे कि अशोक का जो है आपका द्वितीय शिलालेख था, उसमें जो है आपका केरल पुत्र जो कि चेर वंश, ठीक है, यहाँ देख सकते हैं चेर वंश की जो है जानकारी आपको किसमें मिलती है, अशोक के द्वितीय शिलालेख में, लेख में, जिसमें लिखाया है आपका केरल पुत्र के नाम से उसे संबोधित किया गया है, ऐसे जो है आप याद रख सकते हैं। देन उसके बाद क्या याद रखेंगे कि आपका हमने मौर्य वंश में पढ़ा था कि chandragupta maurya के दरबार में एक दूत आया जिसका नाम था मेगस्थनीज, और मेगस्थनीज की एक बुक है जिसका नाम है इंडिका, तो इंडिका में जानकारी मिलती है इन राजवंश के बारे में, ठीक है, इस संगम के बारे में, ठीक है।
तो संगम के बारे में जानकारी नहीं मिलती, राजवंश को जानकारी मिलती। देन उसके बाद अगर थर्ड देखें तो थर्ड याद रखना है हमें ऐतरेय ब्राह्मण गण। क्या याद रखना है? ऐतरेय ब्राह्मण ग्रंथ में, ग्रंथ में पता चलता है कि आपका दक्षिण में ये ये राजवंश विद्यमान थे। ठीक है, क्लियर है इतना? एक बार फिर से सुनना, सारा चीज क्लियर हो जाएगा। देन उसके बाद याद रखना है कि विशेष क्या है इसमें, तुलक पीएम याद हो गया अपना। फिर तृतीय सम्मेलन हुआ, तृतीय सम्मेलन या तृतीय संगम हुआ, सम्मेलन लिखाया हुआ है यहाँ, ठीक है, तो उसको संगम भी मेंशन कर सकते हो आपको। स्थान कहाँ था? मदुरई में हुआ, ठीक है। और मदुरई कौन से मदुरई में हो? तो उत्तर मदुरई में हुआ तृतीय। अगर इसे कहा जाएगा तो इसे आप लिख सकते हैं दक्षिण मदुरई, ठीक है, इस प्रकार से दक्षिण याद रखना है इसे, फिर पूरा मिटाल देता हूँ, ठीक है। तो याद रखना है दक्षिण मदुरई में हुआ, और ये जो कहाँ हुआ आपका उत्तर मदुरई में हुआ, ठीक है, सॉरी उत्तर मदुरई में हुआ ये, ठीक है। तो इतना याद रखना है हमें, है ना। अब इससे इस समय कौन की अध्यक्षता, तो ये जो है अलग से दिखाई देगा आपको, नक्कियर ने इसकी अध्यक्षता की। Then उसके बाद देख सकते हैं कि अवधिष्ठ तमिल साहित्य का संकलन है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। उसके बाद है इसका, इस काल में जो मैं बार बार बोल रहा हूँ, बोल रहा हूँ कि इस काल में जो है साहित्य से प्रश्न पूछा जाता है कि ये जो है सीधा सीधा वन लाइनर फैक्ट में आपको Vyapam से one day exam, one day exam में, सारे एग्जाम में जो है आपको ये देखने मिलेंगे इस प्रकार से प्रश्न, ठीक है। साहित्य एवं उसके लेखक और उसमें किस प्रकार की जानकारी दी है उसके बारे में जानकारी मिलती है। तो पहला क्या है आपका शिलप्पदिकारम। शिलप, शिलप्पदिकारम को किसने लिखा, तो इलागो आदिगल ने जो है इसे लिखा है। अब याद रखिए ये क्या है, तो याद रखिएगा कि तमिल साहित्य का प्रथम महाकाव्य है। इस ग्रंथ में पवित्रता आपका पत्नी पूजा की प्रतिष्ठा का उल्लेख है। मैंने बताया था आपको इससे पहले कि सेन गुटवन नाम का एक राजा था जिसने कि आपका क्या किया, विवाहित विवाहित महिलाओं की पूजा करने का जो है प्रचलन प्रारंभ किया। तो वही विवाहित महिलाओं का पूजा करने का जो प्रचलन चालू किया उसकी जानकारी किसमें मिलती है आपका शिलप्पदिकारम में। और शिलप्पदिकारम किसने लिखा है, तो इलागो आदिगल ने लिखा है, इसे ये याद रखना है, ठीक है, क्लियर है इतना। देन उसके बाद यहाँ देखिए कि मणिमैखले, ठीक है, मणिमैखले, मणिमैखले के लिए याद रखना है कि आपका, हाँ ये जो है यहाँ दिखाई दे रहा है, यहाँ रचनाकार लिखना भूल गया है वो, ठीक है। सो शीतलई सतनार ने इसे लिखा है और इसमें क्या है आपका, यह बौद्ध धर्म ग्रंथ है। तो अगर पूछ बैठा कि संगम वंश में ऐसा कौन सा ग्रंथ है जो कि बौद्ध धर्म से संबंधित है, तो याद रखना है मणिमैखले, ये क्या है, एक बौद्ध धर्म ग्रंथ है, ठीक है, ठीक है। इसके बाद आपका ये याद रख सकते हैं, लेकिन कोई फैक्ट बहुत बड़ा नहीं है। उसके बाद आगे बढ़ते हैं कि जीवक चिंतामणि, ये एक बुक है, साहित्य है, तो आपका ये जीवक चिंतामणि है, इसके रचनाकार है आपका तिरुत्कत्तदेवर, इसे याद रखना है। जीवक चिंतामणि प्रश्न पूछा हुआ है, ठीक है। तो ये जो है जैन धर्म से संबंधित है, तो इसे क्या क्लियर करा जा सकता है, जैसे कि मैंने बताया आपको मणिमैखले जो है एक बौद्ध बौद्ध ग्रंथ से संबंधित आपका बुक है। देन उसके बाद ये क्या है आपका जैन धर्म से, तो ये पूछ बैठा कि क्या चोल आपका संगम काल के समय में, चेर चोल पांड्य वंश के समय में जैन धर्म और बौद्ध धर्म जो है आपका चलन में था या आपका संबंधित है उससे कि नहीं है, तो याद रखिएगा है, उसका आंसर लेंगे। तो ऐसे प्रकार के तार्किक अगर प्रश्न पूछे तो उसके लिए भी हमें सेंस लेके जाना है। आशा करता हूँ इतनी बातें आप लोग को समझ में आई होगी। देन उसके बाद यहाँ देख सकते हो कि कुरुल, कुरुल याद रखना है, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट कुरुल। कुरुल जो है आपका लिखा किसने है? तिरुवल्लुवर ने लिखा है, ठीक है, ये याद रखना अनिवार्य है। कुरुल किसने लिखा? तिरुवल्लुवर ने लिखा। और इसको क्या कहा जाता है? तो तमिल बाइबल कहा जाता है। इसे क्या कहा जाता है आपका? तमिल बाइबल। तो हमने क्या क्या देख लिया? तमिल बाइबल देख लिया, जैन ग्रंथ से संबंधित जैन धर्म से संबंधित ग्रंथ देख लिया, बौद्ध धर्म से संबंधित धर्म देख लिया, ठीक है। उसके बाद आपका शिलप्पदिकारम जो है तमिल महाकाव्य है। और आपका जो आपने सबसे पहले हमने पढ़ा, कौन सा पढ़ा आपका? ये दिखाई दे रहा है तोलक्कपियम जो है आपका तमिल व्याकरण हमने पढ़ा। तो तमिल व्याकरण हमने क्या पढ़ा? तोलक्कपियम पढ़ा, ठीक है, तमिल व्याकरण पढ़ लिया। फिर उसके बाद बौद्ध धर्म के लिए पढ़ा आपका मणिमेखले, जैन धर्म के लिए पढ़ा चीना चिंता चिंत, जीवक चिंतामणि। देन उसके बाद कुरुल पढ़ा कि तमिल अगर बाइबल किसे कहा जाता है तो आपका कुरुल ने लिखा है। क्या आपका सॉरी कुरुल लिखाया गया है कि तिरुवल्लुवर द्वारा, ठीक है, क्लियर है इतना। देन आगे बढ़ते हैं आइए। उसके बाद याद रखिएगा कि चोल वंश मैंने बताया था आप लोगों को कि ये भी इसी प्रकार का है। चालुक्य वंश जिस प्रकार से राष्ट्रकूट वंश से हारा और थोड़े दिन का गैप हो गया और सामंत बन के रहा, तो वो सौ साल की घटना थी। लेकिन साढ़े चार सौ साल बाद जो है प्रतिघात लेता है कौन? आपका <clears throat> राजधानी तंजौर थी। और विजयालय ने जो है आपका स्थापना की इसकी, चोल वंश का आपका द्वितीय साम्राज्य की। और आपका वंश की प्रधानता का श्रेय जो है परांतक प्रथम को जाता है, मतलब परांतक प्रथम जो है वो स्टार्टिंग में जो है स्टार्ट किया था चोल वंश की, ठीक है। ज्यादा राजाओं के बारे में पढ़ना उचित नहीं, यहीं से प्रश्न पूछता है तो इतना ही पढ़ेंगे, ठीक है। अब उसके बाद है इस काल में प्रसिद्ध शासक कौन कौन है, तो राजराज प्रथम। राजराज प्रथम क्या याद रखना है कि गंगाई चोल, गंगाई कोंड चोलपुरम का मंदिर का निर्माण कराया, ठीक है, ये मंदिर का निर्माण कराया है गंगाई चोल, गंगाई चोल कोंडपुरम, ठीक है। तो याद रखना है गंगाई कोंड चोलपुरम, क्षमा चाहूंगा जबान थोड़ी सी मेरी पलटती नहीं कई बार। तो दो हज़ार चार में इसे क्या किया गया है, विश्व विरासत की सूची में रखा गया है, यूनेस्को के विश्व विरासत सूची में, जैसे कि धौलावीरा को दो हज़ार इक्कीस में रखा गया उसी प्रकार से। देन उसके बाद है कि बृहदेश्वर मंदिर का निर्माण किया तंजौर में, ठीक है, एरावतेश्वर मंदिर का निर्माण किया, तंजौर का निर्माण किया। तो इस प्रकार के तथ्य याद रखना है किसके लिए, राजराज प्रथम के लिए। श्रीलंका पर आक्रमण किया लेकिन अधीन नहीं किया। देखो श्रीलंका पे आक्रमण अगर कहा जाए तो कारिकल नामक चोल शासक ने सबसे पहले किया था और वहां से दस हजार सैनिक उठा के क्या किया था, आपका <clears throat> बांध का निर्माण किया था। लेकिन याद रखना है कि ये जो है आपका श्रीलंका पे आक्रमण करता है लेकिन उसको अपने अधीन नहीं करता है, उस समय भी अधीन नहीं होता। लेकिन एक शासक ऐसा आएगा जिसको जिसने आप चोल शासक ही आएगा जिसने श्रीलंका को अपने अधीन कर लिया। आगे पढ़ेंगे अपन, ठीक है, आगे बढ़े आइए।
तो यहाँ देखिए कि राजेंद्र प्रथम, अब राजराज प्रथम का पुत्र था ये, राजराज प्रथम पहले पढ़ा हमने, फिर उसके बाद राजेंद्र प्रथम, ठीक है। गंगाई कोंड चोलपुरम की राजधानी बनाया, ठीक है। गंगा घाटी के अभियान में जो है इसने क्या धारण की, गंगाई कोंड चोल की उपाधि धारण की। दरअसल बात उस प्रकार की है कि इसे मतलब आपका राजेंद्र प्रथम को चाहिए था गंगा का जल, ठीक है। तो गंगा, गंगा का जल को जो है अगर देखा जाए सनातन धर्म के दृष्टिकोण से तो बहुत ही क्या है आपका वो पवित्र माना जाता है, तो वो चाहिए था। तो वो क्या किया आपका गंगा के अभियान में गया, वहाँ के शासक को हराया और वहाँ के शासक को हराने के पश्चात वहाँ से आपका एक लोटा पानी लेके आया और एक लोटा पानी लाके एक तालाब का निर्माण करा के उसमें जो है उस पानी को डाल दिया, जिससे कि उसका नाम क्या रख दिया आपका गंगाई, गंगाई कोंड नाम रखा उसने, ठीक है। तो इस प्रकार से याद रखना है। फिर श्रीलंका को जीतकर अपने साम्राज्य में मिला लिया। अब इसने क्या किया, आक्रमण किया श्रीलंका में। अगर पूछेगा कि किस शासक ने श्रीलंका पे आक्रमण किया और उसे अपने साम्राज्य में, साम्राज्य के अधीन कर लिया, तो आपका राजेंद्र प्रथम। देन उसके बाद यहाँ देख सकते हैं कलिंग और बंगाल को जीता, कलिंग वाला क्षेत्र, उड़ीसा वाला क्षेत्र और बंगाल वाला क्षेत्र। बंगाल वाला क्षेत्र जहाँ इसने गया था आपका गंगा अभियान के समय में, <coughs> ठीक है। तो राजेंद्र प्रसाद, राजेंद्र प्रथम के बारे में याद रखना है, ठीक है, राजेंद्र प्रसाद के नाम पे नहीं, ठीक है। अब देखिए छात्रों, ये जितने भी बुक हैं साहित्य एवं साहित्यकार, यहाँ से आप लोगों को वन डे एग्जाम में एनी हाउ प्रश्न देखने को मिल जाएंगे। तो इसका स्क्रीनशॉट लीजिए, इसका चार्ट बनाइए, अपने सामने चिपकाइए और जो है रोज इसमें 10 मिनट समय दे दीजिए, सारी चीज़ें याद रखेंगे। जैसे कि पाणिनि के अष्टाध्यायी लिखा है, रामायण किसने लिखा, वाल्मीकि लिखा, वाल्मीकि ने लिखा, महाभारत वेद व्यास ने लिखा, अर्थशास्त्र चाणक्य ने लिखा। फिर उसके बाद ये यहाँ हमारे भारत के शेक्सपियर दिखाई दे रहे हैं कालिदास, उनकी रचना आपका कुमार संभवम, अभिज्ञान शकुंतलम, विक्रमोर्वशीयम, मेघदूतम, रघुवरम, जितने भी पुस्तक में म म म दिखाई देगा वो कालिदास की रहती, लेकिन ऐसा नहीं भाई, बहुत सारी पुस्तक में जो है कालिदास रचयिता नहीं है, ठीक है। मालविका अग्निमित्र इन्होंने लिखी। तो ये सारी चीज़ें जो है आपको याद रखना है, ठीक है। उसके बाद देखो यहाँ मृच्छकटिकम दिख दिया, सर बोले कि मृच्छकटिकम माँ लिखा है, कालिदास मत मार देना, शूद्रक लिखा है, ठीक है। तो इस प्रकार के प्रश्न आप लोग को स्क्रीनशॉट ले लीजिए और स्क्रीनशॉट लेके जो है इसे याद करिए। एक पेज ये हो गया, देन उसके बाद यहाँ है आपका दूसरा पेज जिसे आपको याद करना अनिवार्य है। यहाँ से प्रश्न आपको एनी हाउ मिलेगा, ठीक है। ये आपको इसी वीडियो को देख के एक बार जो है आप रिवाइज कर लीजिएगा, फिर देन उसके बाद दोबारा रिवाइज कर लीजिएगा, तो ये आसानी होगी आप लोगों के लिए। स्मार्ट वे पे क्विक रिवीजन फॉर्मेट में सारी चीज़ें याद हो जाएगी, जिससे कि सारा चीज़ रिवाइज हो जाएगा, ठीक है। अब बढ़ते हैं प्रश्न की ओर। ओके जी, आइए। अब जो है कि नवीं शताब्दी ईस्वी में निम्नलिखित में से किसके द्वारा चोल साम्राज्य की नींव डाली। अब देखो यहाँ हमने पढ़ा है कि चोल साम्राज्य का अगर संस्थापक किसे कहा जाएगा, साढ़े चार सौ साल बाद जो मैंने बताया, तो आपका क्या कहलाएगा, आपका विजयालय, इसका आंसर हो जाएगा। आगे बढ़े, अगला है कि तंजौर का बृहदेश्वर मंदिर निर्मित हुआ था, शासनकाल में चोल सम्राट थे। कौन थे भाई चोल सम्राट? लगाओ आंसर, लगा लिए। देखो कौन सा होगा इसका आंसर, राजराज प्रथम। राजराज प्रथम ने क्या बनाया था, तंजौर का बृहदेश्वर मंदिर का निर्माण किया था। आगे बढ़े, अगला प्रश्न है, चोलों का राज्य किस क्षेत्र में फैला था? ओके ठीक है, चोलों का राज्य देखते हैं, विजयनगर क्षेत्र में, मालाबार तट में। मालाबार तट तो ये वाला हो जाएगा भाई, अगर देखा जाए कि ऐसे नक्शा बना ले अपन भारत का तो आपका कुछ इस प्रकार से बनेगा। तो अगर इसी इसी परिप्रेक्ष्य से के ये ज़्यादा बड़ा बन गया है, क्षमा चाहूँगा, एक बार फिर से बना देता हूँ। ठीक है, तो ये वाला ये वाला जो है आपका पश्चिमी तट अगर देखा जाए तो इसे मालाबार तट कहा जाता है, लेकिन ये वाला पूर्वी तट कहलाता है आपका कोरोमंडल तट। क्या कहलाता है? कोरोमंडल तट। ठीक है, तो मालाबार तट में तो आपका ये लोग चेर लोग थे, होयसल वाले क्षेत्र में नहीं थे। कोरोमंडल तट ये होगा इसका आंसर, कोरोमंडल तट। और आपका कुछ दक्कन के क्षेत्र में कौन थे आपका? चोल शासक थे। ठीक है, क्लियर है इतना? आगे बढ़े। चोलों की राजधानी थी, चोलों की राजधानी कौन सी थी भाई? तुरंत लगाओ, क्या थी चोलों की राजधानी? तंजौर थी। ठीक है, क्लियर है, आगे बढ़े। अगला है, किस दक्षिण भारतीय राज्य में उत्तम ग्राम प्रशासन था? याद रखिएगा, ग्राम प्रशासन और आपका स्थानीय स्वशासन के लिए अगर किसी का दक्षिण भारत के अगर राजवंश के बारे में बात करें तो आपका था कौन सा? चोल वंश। ठीक है, चोल वंश जो है आपका स्थानीय स्वशासन प्लस जो है आपका उत्तम ग्राम प्रशासन का इस समय जो है प्रचलन बहुत ही जो है आपका बेहतरीन था। ठीक है, बेहतरीन वर्ड ज़्यादा बोलता हूँ मैं। आगे बढ़े। अगला प्रश्न है, कौन सा मध्यकालीन भारतीय साम्राज्य व्यापक स्तर पर स्थानीय स्वशासन के लिए प्रसिद्ध था? तो आपका मध्यकालीन भारतीय साम्राज्य व्यापक, देखो इसके बाद से हमारा प्रारंभ होना है मध्यकालीन भारत का इतिहास, क्योंकि अब जो है तुर्क आक्रमणकारी, अरब आक्रमणकारी जो आक्रमण करेंगे उसके बाद दिल्ली सल्तनत का स्थापना होगी, तो वहां से अपन मध्यकालीन पढ़ना चाहे तो अगर कहा जाए कि आपका पूर्व मध्यकालीन इतिहास अगर देखा जाए तो वो कहा जा सकता है किसका? चेर चोल पांडवंश का। तो इसीलिए जो है ये प्रश्न रखा गया है। तो इस प्रकार के प्रश्न देख के कंफ्यूज नहीं होना है। मध्यकालीन भारत इतिहास के कुछ समय जो है क्षेत्र को माना जाता है इसके, तो कंफ्यूज नहीं होना है। तो क्या हो जाएगा आपका प्रश्न का इसका आंसर? तो इस प्रकार का प्रश्न ऐसा पूछा गया है 2020 में, तो कंफ्यूज नहीं होना है इस प्रकार के प्रश्न में। ओके, तो क्या हो जाएगा आपका व्यापक स्थानीय स्वशासन के लिए? तो बताया कि ग्राम व्यवस्था और स्थानीय स्वशासन के लिए कौन है आपका? चोल वंश। आगे बढ़े, चोलों के अधीन ग्राम प्रशासन के बहुत से ब्यौरे जिन शिलालेख में है वे कहाँ हैं? ठीक है भाई, तो याद रखना है उत्तर मेरूर जो है ना आपका, वहां से प्राप्त हुआ है आपका ये ग्राम प्रशासन और स्थानीय स्वशासन के सारे साक्ष्य। क्लियर है, आगे बढ़े। अगला प्रश्न है हमारा, निम्नलिखित में से किसको दक्षिण भारत में विशेषकर चोल युग की स्थापत्यों की विश्व में श्रेष्ठतम प्रतिमा रचना माना जाता है? ठीक है, याद रखिएगा आपका नटराज की जो प्रतिमा है उसे ही जो है आपका नटराज की कांस्य प्रतिमा, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। देख सकते हैं आप गूगल सर्च करके कि नटराज की जो आपका क्या बोलते हैं श्रेष्ठतम प्रतिमा, कांस्य प्रतिमा जो है आपका चोल वंश से संबंधित है। इससे प्रश्न हमेशा देखने को मिलेगा। आगे बढ़े, ठीक है, इसमें मेंशन नहीं किया है भाई, कैसे किया वो प्रश्न पूछा हुआ है। ठीक है, आगे बढ़े, चोल शासकों के समय में बनी हुई प्रतिमाओं में सबसे अधिक विख्यात हुई थी। ठीक है, तो याद रखिएगा नटराज ही थी। ठीक है, नटराज शिव कांसे की प्रतिमाएं, तो इसका भी आंसर क्या हो जाएगा आपका, नटराज शिव की कांसे की प्रतिमा। आगे बढ़े, नटराज की प्रसिद्ध, देखो ये नटराज से प्रश्न कितना पूछा हुआ है, ठीक है, मेंशन नहीं दिखाई दे रहा है, आगे है मेंशन, यहाँ बोर्ड महोदय भी नाराज हो गए हैं, क्षमा चाहूंगा थोड़ा। तो ये नटराज के प्रसिद्ध कांस्य मूर्ति किस काल का उदाहरण है, तो याद रखिएगा चोल कला का जो है आपका सबसे विशेष आपका क्या रहा है, उदाहरण रहा है। आगे बढ़े, अगला है हमारा, निम्न में से दक्षिण भारत का कौन सा राजवंश अपनी नौसैनिक शक्ति के लिए प्रसिद्ध था? तो याद रखिएगा जो चोल वंश का जो मतलब अगर कहा जाए कि नौसेना किसी ने प्रारंभ किया था तो चोल वंश ने प्रारंभ किया था, और बहुत ही सुदृढ़ और बहुत शक्तिशाली जो है इनकी क्या थी, नौसेना थी। तो चोल वंश होगा इसका आंसर। क्लियर है, याद करते जाओ भाई सारी चीजों को। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। फिर उसके बाद गंगाई कोंड चोलपुरम की स्थापना किसने की थी? ओके ठीक है, देख लेते हैं। तो याद रखिएगा गंगाई चोलपुर, गंगाई कोंड चोलपुरम की स्थापना किसने की थी? आपका राजेंद्र प्रथम ने। क्लियर है, देन उसके बाद आगे बढ़ते हैं। आइए अगला है, निम्नलिखित में से किस चोल शासक को चोलगंगम नामक वृहद कृत्रिम झील बनवाने का श्रेय दिया जाता है? ओके ठीक है भाई, ठीक है। अब देखो ये क्या दिया है, वहां क्या था आपका, देखो आपका राजेंद्र प्रथम लिया हमने, गंगाई कोंड चोलपुरम का बारे में स्थापना किया। अब यह प्रश्न की विविधता देखो कि निम्नलिखित में से किस चोल शासक को चोलगंगम नामक वृहद कृत्रिम झील बनवाने का श्रेय दिया जाता है? तो यहाँ जो आएगा इसका आंसर राजेंद्र प्रथम। क्लियर है, आगे बढ़े। अगला है कि किस चोल राजा ने जल सेना प्रारंभ की थी? ठीक है, तो किसने की थी? तो आपका यहाँ आंसर हो जाएगा इसका राजराज प्रथम ने क्या किया था आपका, सबसे पहला नौ जल सेना प्रारंभ की थी। आगे बढ़े, आइए फिर उसके बाद है तोलक्कपियम ग्रंथ संबंधित है, किससे संबंधित है आपका? तो व्याकरण और काव्य से संबंधित है। तोलक्कपियम पढ़ा हमने, ठीक है, तमिल व्याकरण तोलक्कपियम, तोलक तोलकपियर, तोलकपियम जो है तोलकपियर ने लिखा है, ठीक है, तो याद रखना है इस प्रकार से आपका ये आपका तोलका पीएम भी बोला जाता है इसको, तोलक पीएम तोलक पीएम बोल दे रहा हूँ मैं, लेकिन तोलका पीएम याद रखना है, ठीक है। तो व्याकरण और काव्य से संबंधित है। आगे बढ़े, अब जो है ये आप लोगों के लिए प्रश्न है जिसका उत्तर आप लोगों को देना है। शिलप्पदिकारम का लेखक कौन था? इलागो पर्णर या आपका करिकाल या विष्णु स्वामिनी। तो इस प्रकार से इस प्रश्न का उत्तर देना है आप लोग को। इसी के साथ इजाजत चाहूंगा छात्रों, जय हिंद, जय भारत।